Hello friends, welcome to my YouTube channel S W G study with Gurucools. और आज का टॉपिक जो हम डिस्कस करने वाले हैं that is the enculturation. Enculturation क्या है, इसका मीनिंग क्या है, इसकी क्या इम्पोर्टेंस है हमारी society में, आज हम इसको पढ़ेंगे। तो friends, when we talk about enculturation, क्या है ये? ये एक ऐसा प्रोसेस है जिससे कि एक कोई भी एक एस्टैब्लिश्ड culture है, कोई भी एक जो culture है जो एस्टैब्लिश हो चुकी है, स्थापना हो चुकी है, वो अपने हर इंडिविजुअल को जो भी उस कम्युनिटी से या culture से एसोसिएटेड होता है उसको सिखाता है। क्या सिखाता है? It teaches the norms and the values of that particular culture. And वो किस लिए सिखाई जाती है? वो इसलिए ताकि he or she became the accepted member of that particular society और जो उसके रोल को सूट करे। जैसे कि मदर का पर्टिकुलर रोल होता है society में, फादर का रोल होता है पर्टिकुलर society में, तो हर culture में, हर society में, हर कम्युनिटी में वो culture टू culture डिपेंड करता है। एक culture में हो सकता है मदर के कुछ और रोल्स हों and associated with other things, and दूसरे culture में कुछ और एड अपॉन या सब्ट्रैक्शन उसमें हो सकती है। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंटली इस establishes the context of the boundaries and character, uh, correctness that dictates what is permissible and what is not permissible in that society's framework. Basically वो rules regulations बताता है कि इस culture में क्या acceptable है and क्या acceptable नहीं है। जैसे कुछ culture में polygamy जो है accepted होती है and कहीं-कहीं पे polygamy accepted नहीं होती है, वहाँ monogamy accept होती है। So it is a process of learning that takes a person and teaching him or her the way of the life to their people or a country. मतलब एक तरीका है लाइफ को जीने का तरीका, एक culture सिखाता है हर एक इंडिविजुअल को जो इस culture से एसोसिएट है। वो एक छोटी सी कम्युनिटी भी हो सकती है, छोटी सी कंट्री भी हो सकती है, आइलैंड भी हो सकता है, ट्राइब भी हो सकता है। एंड ये जो है एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ बच्चे को जो सिखा दिया पढ़ा दिया हो गया, नहीं, ये अडल्टहुड में भी चलता रहता है। जैसे जैसे उनको एक्सपीरियंस होता है, एक्सपोजर होता है, वो अपनी society अपने culture के बारे में सीखते जाते हैं। नाउ जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं, इसमें एक ट्राइब फादर है, ट्राइबल फादर है और चिल्ड्रन है, जो कि, अ, आप देख सकते हैं इनके चीक्स पे कुछ मार्क्स बने हुए हैं एंड सिमिलर मार्क्स जो है उन्होंने जो है अपने बच्चे पे भी बना रखे हैं। ये देखिए, ये जो मार्क्स हैं ये सिमिलरली उन्होंने अपने बच्चे पे भी बना रखे हैं। बेसिक क्या है, वो अपने बच्चे को भी सिखाना चाह रहे हैं कि इसकी हमारे culture में इम्पोर्टेंस है।
सिमिलरली यहाँ पे देखिए ग्रैंडफादर जो है अपने ग्रैंड डॉटर को फिशिंग सिखा रहे हैं, क्योंकि उनके कल्चर में ये इम्पोर्टेंट है फिशिंग सिखाना। हमारे तुम्हारे कल्चर में शायद ये इम्पोर्टेंट ना हो, बट फिशिंग इनके कल्चर में इम्पोर्टेंट है, तो दे आर learning. एंड ये लर्निंग प्रोसेस बहुत सारे फॉर्म्स का हो सकता है। एंड ये Enculturation कैसे होती है, ये Enculturation जो है it is learned in various forms, जैसे कि आप देख सकते हैं in the form of speech, word, gestures. बोल कर हो सकती है, सिर्फ gestures देख के हो सकती है, बॉडी लैंग्वेज से हो सकती है, किसी भी फॉर्म में ये Enculturation हो सकती है। And there are basically six things जो कि एक कल्चर में एक इंसान अपनी लाइफ में लर्न करता है। वन इज़ अ टेक्नोलॉजिकल, मतलब टेक्नोलॉजिकल का मतलब है जैसे कि मैंने अभी एग्जाम्पल दिया था कि कैसे वो चीक्स पे मार्क्स बनाते हैं एंड कैसे उनकी कल्चर में कैसे इंपॉर्टेंस होता है। इकोनॉमिकल मतलब क्या इकोनॉमी, जैसे किसी भी कंट्री की इकोनॉमी होती है, कुछ स्टेट जो हैं उस कंट्री के बहुत अच्छे होते हैं बिजनेस में, जैसे कि गुजरात हुआ, बोलते हैं Gujarat is a hub of business, क्यों वहाँ का बोला भी जाता है कि हर इंसान जो है उसको बिजनेस करने का तरीका आता है वहाँ पे। So it's a kind of क्या बोलते हैं enculturation. Next is the political. ना कुछ स्टेट ऐसे होते हैं जहाँ से बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स निकल के आते हैं एंड कुछ एंड वो प्राइम मिनिस्टर और हायर पोस्ट पे जाते हैं, जैसे कि यूपी हो गया, वहाँ से बहुत सारे लीडर्स निकल के आते हैं, जैसे फेमस हो गए अटल बिहारी वाजपेयी हो गए एंड बहुत सारे ऐसे लीडर्स निकल के आए। ऐसा नहीं कि और स्टेट से नहीं निकल के आए, बट मैक्सिमम बता रही हूँ। नेक्स्ट इज इंटरेक्टिव, इंटरेक्शन होती है जो कि parent, child, teachers, society, siblings, इन सब के साथ इंटरेक्शन से निकल के आते हैं। नेक्स्ट इज आइडियोलॉजिकल, एक पर्टिकुलर कल्चर की क्या आइडियोलॉजी होती है, तो आइडियोलॉजी भी डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है अलग अलग कल्चर की, जो कि पास ऑन की जाती है to the next generation with the help of enculturation. Next is the world's view, कैसे एक कल्चर जो है वर्ल्ड को देखता है, मतलब कुछ कंट्रीज़ ऐसी होती है जो बहुत पीसफुल होती हैं एंड कुछ कंट्रीज जो होते हैं टेररिज्म को बहुत बढ़ावा देती है। तो ये अपनी अपनी आइडियोलॉजी होती है एंड कैसे वो वर्ल्ड को देखते हैं, and it is all done by the enculturation. Now functions क्या Enculturation क्यों किया जाता है, जैसे कि मैंने बताया कि इसमें जो है बेसिकली सिखाया जाता है एक्सेप्टेड norms एंड values. जो norms उस कल्चर में एक्सेप्टेड है वो उस society में वो हर इंडिविजुअल को सिखाए जाते हैं एंड वो इसलिए सिखाए जाते हैं कि उस मेंबर की ये एक्सेप्टेड मेंबर बन जाए, मतलब उसको एलूफ फील ना हो, अलग फील ना हो, उसको यही लगे कि उस कल्चर का वो मेंबर है और एक्सेप्ट किया जा रहा है इस तरीके से एक्सेप्ट किया जा रहा है कि जो उसका पर्टिकुलर रोल है उस ग्रुप में, जो उसके फंक्शंस है, जो उसके सिद्धांत है, जो उसको काम करना है उस society में, वो वो उससे सीख जाए। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली एक इंसान को अपनी बाउंड्रीज़ का पता होना चाहिए, कि अपने limitations का पता होना चाहिए, ताकि वो society में उसके बिहेवियर को एक्सेप्टेंस मिले, वो अनसोशल ना हो। And that dictates the acceptable and non acceptable within that framework of the society. मतलब वो जो पर्टिकुलर society है जिससे वो बिलोंग करता है उसमें एक्सेप्टेंस हो। हो सकता है वो दूसरी society में वो जो बिहेवियर शो करेगा तो एक्सेप्टेंस ना हो, बट उस पर्टिकुलर society में वो एक्सेप्ट हो। And it teaches the individual their role within the society. And इस enculturation की वजह से ही जो इंसान है उस society का, वो उसका लाइफस्टाइल सीखता है कि उसकी पूजा पद्धति क्या है वो सीखता है, कि कैसे शादी होती है, बच्चों की अपब्रिंगिंग कैसे होती है। तो बेसिकली पूरा उसका जो रोल क्या है society में, उस फैमिली में, वो उससे सीखा जाता है एंड उसका लाइफस्टाइल भी वो उससे सीखता है। नाउ enculturation किस तरीके से हो सकती है? Enculturation can happen from various processes, जैसे कि it can be conscious and it can be unconscious. Conscious मतलब जान, मतलब जानबूझ के हमें पता है, अपनी पूरी फुल चेतना में उसको हम सीख रहे हैं और समझ रहे हैं। एंड एक होता है अनकॉन्शियसनेस, मतलब वो हमारी पूरी चेतना में नहीं है, कॉन्शियसनेस में नहीं है, अनकॉन्शियसली सीख रहे हैं। तो basically there are three ways through which a person can learn about the culture. The first one is the direct teaching. Direct teaching of the culture is done कैसे? पेरेंट्स सिखाते हैं कि आपको ऐसा करना चाहिए, आपको प्लीज़ बोलना चाहिए, आपको सॉरी बोलना चाहिए, जब आप ऐसा करो तो ऐसा करना चाहिए। तो ये सारी इंस्ट्रक्शन जो है पेरेंट्स देते हैं। Next is the conscious way is the learn when we learn the culture by watching others. जब हम दूसरों को देखते हैं और अपने बिहेवियर में उसको इवैल्यूएट करते हैं। जैसे कि बहुत सारे जो है बच्चे स्कूल में जाके स्लैंग लैंग्वेज सीख, सीख जाते हैं। उनके घर में तो बहुत अच्छे से पेरेंट्स सिखाते हैं अच्छा बोलना, बट स्लैंग, स्लैंग लैंग्वेज क्या होता है, जैसे ओए बे तेरी, लाइक दैट। ये जो वर्ड्स हैं ये पेरेंट्स नहीं सिखाते, ये जाके स्कूल में अपने फ्रेंड सर्कल में देख कर सीखते हैं। Now third one is the enculturation is done by unconsciously through the events, circumstances and experiences which prevails in their culture. कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि इंसान अपने एक्सपीरियंस से सीखता है, कुछ जो घटनाएँ उसकी लाइफ में घटती हैं उससे सीखता है, तो उससे भी वो अनकॉन्शियसली उसके, अ, लाइफस्टाइल में आ जाती है। तो these are the basic three type जिससे कि enculturation हो सकती है। तो friend, this was about the small topic enculturation. I hope the concept clear हुआ होगा। आपके लिए टॉपिक जो है वर्थफुल रहेगा from educative process of view. And अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब करिए, कमेंट कर सकते हैं। एंड आप किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो please drop in the comment box. I will love to make videos on that. Thank you.